आज हम बात करेंगे दुनिया का एक ऐसा देश जो मद्धिवगिन काल से आज तक 40 बार आजादी की लड़ाय लड़ता रहा साल 1722 से 1795 तक मतलब 23 साल के लिए देश को दुनिया के नक्षे से हटा दिया था हम बात करेंगे मद्धि यूरोप का छोटा सा देश पोलन के बारे में जिसे अधिकारीक तोर पर Republic of Poland ऐसा भी कहा जाता है देश का पुरा एरिया 16 प्रांतों से मिलकर बनाए जो 3,12,696 स्केर किलोमेटर का एरिया कवर करता है देश के बारे में जानने से पहले हम उसके नाम के बारे में जानते है पोलन का क्या मतलब है देश की ओपेशल भाषा पोलिश है और पोलिस भाषा में पोलन को पोल्सका कहा जाता है इसका मिनिंग है the land of field मतलब खेतों की भूमी पोल्स का शब्द को पोल्स शब्द से लिया गया था पोल्स का मतलब होता है एक खाली मैदान 1500 साल पहले इस जमिन पर कई सारे लोग रहते थे उनमें से पोलन नाम का एक ग्रूप था जिनकी आबादी इस मैदान पर सबसे ज़ादा थी इसलिए पोलन का उल्लेक The Land of Poland ऐसा भी किया जाता है दुनिया में किसी भी देश की एकोनामी दो चीजों पर डिपेंड होती है एक्सपोर्ट चीजों पर या उनके देश में जो संसादने उसके उपर पोलन ज्यादातर मशनरी, एलेक्ट्रोनिक एक्विपमेंट, वेहीकल, फरनीचर और प्लास्टिक निर्यात करता है लेकिन आपको एक बाद थोड़ी अजिब लगेगी क्या आपने कभी Ember का नाम सुना है जिसे हिंदी में पेड के एक गोन बोलते है जो कापी समय से जमिन के निचे दबी रहने की वज़े से पत्थर में बदल जाती है पुरानी समय में इसका इस्तिमाल आभूशन बनाने के लिए किया जाता था लेकिन आज भी किया जाता है ऐसे पत्थर आसानी से मिलते है समुंदर के किनारे या जमीन के निचे दबे हुए पोलन दुनिया में एक मात्रा ऐसा देश है जो बड़ी मात्रा में एमबर को निर्यात करता है देश के डांग शहर को इंटरनेशनल एमबर कैपिटल कहा जाता है इसले पोलन को अंतर राष्टिय एमबर असोसेशन का घर माना जाता है रोमन कैतुलिक चर्च ने लंबे समय से पोलन के लोगों के जिवन में एक महत्वपूर्ण भूमी का निबाई सभी उरोपेन देशों के मुकाबले यहा के लोग सबसे कम उम्र में शाधी करते है देश का एक लंबा और जटी लितियास होने की वज़े से यहा की 16 जगत को युनेस को द्वारा सोची बद्ध किया दुनिया में सबसे पुराना सभीदान कोंसे देश का है इस मामले में पोलन तिसरे नंबर पर आता है उससे पहले सैन मेरिनो और युएसे का नंबर आता है देश ने अपना पहला सभीदान 1791 में स्थापित किया था लेकिन इसे अधिकारिक रूप से 3 मई 1791 में लागू किया सभीदान के नुसार देश में मजदूरों की रक्षा करना और राजनेतिक समानता स्थापित करना था दुर्भागे से पुराना दस्ताई वेच मतलब सभीदान सिर्फ चाउदा मैने तक चला देश के आबादी 38 मिलेन से भी जादाए और यहां के 97 परसेंड लोग पोलिस भाषा का इस्तिमाल करते है राजदानी की बात की जाए तो वार्सा शहर देश की राजदानी और आबादी 17 लाग दुसरे विशुदे के दवरान जर्मनी ने वार्सा को पुरी तरा से नश्ट किया था 25 सितमबर 1949 को जर्मनी के लड़ा को विमनों ने शहर पर 1000 से भी ज्यादा बंबारी की थी युद्ध खत्म होने के बाद वार्सा को नए तरीके से बनाना पड़ा यहाँ पर एक ओल्ड टाउन है जो असल में 14 सदी का था लेकिन बंबारी में उसका भी कापी बड़ा नुक्सान हुआ था आज की कंडिशन में जो ओल्ड टाउन हमें दिखाये जाता है हो पुराना वाला नही है बलकि एक नया बनाया रश्या के लोगों को ओड़का ड्रिंग पिने की सबसे बड़ी आदत है लेकिन ओड़का का अविश्कार कौन से देश ने किया था इस बात को लेकर रश्या और पोलन के बेच बहस होती रती है कहा जाताए कि 8 या 9 सदी में ओडका का अविशकार पोलन्ड या रस्या में हुआ था 14 वी सदी में ओडका ड्रिंक रस्या में कापी फेमस हुआ थी लेकिन इसका मतलब ए नहीं होता उन्होंने उसका अविशकार किया ओड़का के बारे में दोनों भी देशों का अपना एक अलग इतिहास है यूरोप का सबसे पुराना रेश्टोरंट पोलांड में जिसका नाम है प्यूनिका स्वीटनिका इसे पहली बार साल 1223 में बनाया था और आज भी आप यहाँ पर खाना खा सकते हो पोलंड में education सबके लिए फ्री होता है लेकिन जो international student होते हैं उनको कूछ मात्रा में tuition देनी पड़ती है लेकिन देशके नागरिकों को education पूरी तरह से फ्री होता है दोस्तों इचोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजे और शेर कीजे मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ